कि आपको पता है कि जो बड़े बड़े ब्रिज बनते हैं उनके पिलर कैसे बनाए जाते होंगे पानी के बीच में और आपको पता है कि कौन सा ऐसा राजा था जिसने अपनी माँ से ही साधी कर ली थी और आप कैसे समय में 20 साल पीछे देख सकते हैं इस बीडियो में आपके लिए ऐसा एक टैनावेजिंग फैक्स को लेकर आए हैं तो बने रहे हैं वीडियो में लास तक कि आपको पता है कि यूटूब पर एसा वीडियो जिस पे आज भी 301 वियू है पर उस पे सारे 4 लाग से ज्यादा लाइक्स आ चुके हैं और उस पे कित होती है वो तीसरी फिंगर में ही क्यों पहनाई जाती है आप सोच रहे होंगे ऐसे ही पर इसके पीछे बहुत बड़ी वज़ा है क्योंकि वो तीसरी फिंगर में इसलिए पहनाई जाती है क्योंकि वही एक ऐसी फिंगर है जिसकी जो एक निनास होती हो सीधा दिल से कि आपको पता है कि जो स्नेक्स होते हैं अगर कहीं आसपास भूकम पाने वाला होता है तो उसके 5 दिन पहले ही स्नेक्स को पता चल जाता है कि यहां भूकम पाने वाला है और साथ में अगर कहीं दूर भूकम पा रहा होता है तो उसके 12 किलो मीटर दूर से ही साफों को पता जल जाता है कि वहाँ पर भूखम पाया है और वो उससे दूर हो जाते है जो बड़ी बड़ी कमपनियां होती है वो वाटर बोतल्स में पैक करकर बेजती है वो ये बताती है कि हमारा पूरा पानी आरो का फिल्टर पानी है पर आपको बता दें कि वो पूरा जूट होता है उसमें जो 40% वाटर होता है वो सिर्फ आरो का होता है बाकी सब आम नल का होता है और इससे कमपनियां बहुत जादा मुनाफ़ा कमाती है कि आपको पता है कि जो किरिकेट है उसमें जो बालर होते हैं उनसे नोबाल तो जाती है पर साइद अजमल एक ऐसे पाकिस्तानी बालर है जिन्होंने पूरी जिन्दगी में 3,170 ओवर फैके हैं लेकिन उन्होंने अभी तक एक भी नोबाल नहीं फैकी है ये उनके नाम दर्ज एक बहुत ही बना रिकॉर्ड है कि आपको पता है कि इंडिया के बारे में आपको एक ऑसम फैक्ट बताना चाहते हैं भारत ही पूरी दुनिया में एक ऐसा देश है जहां पर आप एक मंदिर से 7 किलो मेटर दूर नहीं जा सकते हैं आप जैसे किसी मंदिर से 7 किलो मेटर दूर जाएंगे उसके साथ ही आप किसी दूसरे मंदिर के संपर्ख में आ जाएंगे ये भारत की नाम पे बहुत बार रिकॉर्ड है कि आपको पता है कि अगर हमारी धर्ती से 10 प्रकास वर्स दूरी पर एक बहुत बड़ा सीसा लगा दिया जाए उसकी बाद में उस सीसे को जब टेलिस्कोप से हम देखेंगे तो आपको पता है उस सीसे में क्या दिखाई पढ़ेगा उस सीसे में हमें हमारा 20 साल पुराना इतिहाज दिखाई पढ़ेगा अगर अच्छा लगा हो तो इस फैक के लिए एक लाइक तो बनता है क्या आपको पता है कि कौन सा ऐसा राजा था जिसने अपनी माँ से साधी कर ली थी उस राजा का नाम था उने पास जिसने अपने पिता की हत्या कर अपनी माँ से ही साधी कर ली थी अब आता है सबसे बड़ा सवाल आपने तो बड़े बड़े बिच देखे हैं योंगे और आपको पता है कि उनके पिलर पानी के बीच में कैसे बनाये जाते होंगे तो उसके लिए सबसे पहले एक धाचा होता है जिसको उस नदी में जहां पिलर बनाना है वहां रखा जाता है और वो पानी को लाग कर देता है उसके बाद में उसके बीच से मोटर से पानी निकाल लिया जाता है फिर उसके अंदर वरकर्स अपना काम सुरू करते हैं और इसी तरह बनाये जाते हैं ये पिलर्स उमीदिए आपको वीडियो अच्छी लगई वहीं तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दें और आपको वीडियो कैसा लागा प्लीज कमेंच में बता है यह से बिदुद ने बिद्ट ने देखे आफ से अईले वीडियो में तो दे के लिए गुड़ बाई